हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? तो आज की रीडिंग में हम देखने वाले हैं आपके पर्सन की CURRENT FEELINGS क्या हैं आपके लिए, ठीक है। तो चलिए करते हैं, देखते हैं कि आपके पर्सन की CURRENT FEELINGS क्या हैं आपके लिए, क्या कुछ है उनकी फीलिंग्स, उनकी जो है सिचुएशंस, या फिर जो भी मुझे कार्ड में नज़र आएगा वो मैं आपको बताने की कोशिश करूँगी, ठीक है। सो इस कार्ड से आज हम देखने वाले हैं आपके पर्सन की CURRENT FEELINGS, ठीक है। और देखते हैं कि क्या है उनकी CURRENT FEELINGS, क्या है कुछ। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके पर्सन की energies. Okay, so start. Please मुझे गाइड कीजिए एंजल्स। फेसबुक पेज के लिए आप लोग बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, triple seven tarot with Ruhi page का नाम है। आप लोग टाइप भी करेंगे ना तो वो आ जाएगा, ठीक है। तो आप लोग टाइप कर लीजिए, क्योंकि मैं फेसबुक पे जो है ना लाइव आने वाली हूँ और रीडिंग करने के लिए नहीं आऊँगी मैं, जो है कुछ आपको मैं कुछ और बताऊँगी, जैसे कि मैनिफेस्टेशन सही से कैसे करें, या फिर आप अपने पर्सन को कैसे अपने करीब ला सकती हैं, या फिर आ, कैसे निगेटिविटी को दूर कर सकती हैं। जैसे कि आप दोनों के बीच में बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं, है ना, तो उसको हम कैसे रिमूव कर सकते हैं, ठीक, यहाँ बैठे बैठे, तो वो हम आ, जो है ना आ, बताएंगे, ठीक है। सो आप लोग मेरे साथ फेसबुक से कनेक्ट हो सकते हो, फेसबुक पेज और मेरा इंस्टा से भी, इंस्टा पे भी मैं हूँ, triple seven tarot with Ruhi, ठीक है। प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स। जिनको भी मुझसे personal reading लेनी है, दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट करके बुकिंग कंफर्म करवा सकते हैं। चलिए देख लेते हैं कार्ड्स। प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए। देख लेते हैं कार्ड्स क्या आते हैं हमारे पास आपके लिए। दिल कहता है चल उनसे मिल, उठते हैं कदम रुक जाते हैं, दिल हमको बहुत। Eight of pentacles, bottom of the deck. Hmm okay, so cards की एनर्जी मुझे क्लियरली बता रही है कि आपके जो पार्टनर हैं, मुझे क्लियर तरीके से दिख रहा है कि आपके जो पार्टनर हैं काफ़ी अपने करियर में, अपने वर्क पे ज़्यादा फोकस करने वाले हैं ये पर्सन। आई थिंक अभी सेटल नहीं है कुछ लोगों के partner. Queen of cups, eight of swords, okay, and है मेरे पास एस ऑफ कप्स। हम्म, चलिए ये हो गए हमारे पास कार्ड्स। ओके, तो यहाँ पे कार्ड्स की एनर्जी मुझे बत, क्या बता रही है, मैं आपको पहले साइन बता दूँ। साइन मुझे दिख रहा है Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini, Libra, Aquarius, Taurus, Virgo, Capricorn. इतने ही साइन अभी अवेलेबल है मेरे पास। ओके, तो कार्ड्स की एनर्जी मुझे क्या बता रही है, कार्ड्स बता रहे हैं आपके पर्सन मुझे काफ़ी ज़्यादा दुखी नज़र आ रहे हैं, काफ़ी स्टक से नज़र आ रहे हैं। एकदम ये पर्सन बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब हैं, क्योंकि इनकी जो सिचुएशंस हैं, जिस सिचुएशन में ये पर्सन है, यहाँ से ये पर्सन जो है ना निकल के बाहर नहीं आ पा रहे हैं। कोशिश कर रहे हैं लेकिन बाहर नहीं आ पा रहे हैं। ठीक, यहाँ ऐसा है। यहाँ ये भी दिख रहा है जैसे कि आपके कार्ड्स क्लियरली बता रहे हैं आपके पर्सन, आप उम्मीद लिए बैठे हो अपने पर्सन के साथ एक न्यू बिगनिंग करने की, एक नई चाहत जो है रखने की। यहाँ पे लेकिन क्या है कि न्यू बिगनिंग भी नहीं हो रही है और कुछ नया हो नहीं रहा है आपकी लाइफ में, क्योंकि आप इंतज़ार तो कर रहे हो अपने पर्सन का, लेकिन आपके पर्सन यहाँ पे आपकी तरफ आ नहीं पा रहे हैं। ठीक, तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके पर्सन बहुत जल्दबाजी करते हैं, किसी भी चीज़ में जो है ना जल्दी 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 करने वाले रहते हैं ये पर्सन। जल्दबाजी में ही सारी चीज़ें जो है ना ये इनको करना पसंद है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है और यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये जो है आपके पार्टनर जो है, मुझे ऐसी ऐसी सिचुएशंस भी दिख रही है ना, जो एक होता है ना कि रिग्रेट फील होना और उस रिग्रेट फील होने के बाद से खुद को निकालना, ठीक है, तो वहाँ से ये पर्सन निकल नहीं पा रहे हैं। इनको बहुत अफसोस हो रहा है, इनको बहुत रियलाइज़ हो रहा है कि इन्होंने आपके साथ जस्टिस नहीं किया है, क्योंकि आप इतने अच्छे पर्सन रहे हो इनके साथ, इतना अच्छा आपका बिहेवियर रहा है इस पर्सन के साथ, इतना बैलेंस्ड रहा है इस पर्सन के साथ आपका रिलेशन, फिर भी फिर भी यहाँ पे क्या हुआ है, चीज़ें यहाँ पे स्टक सी रह गई हैं, चीज़ें यहाँ पे एकदम से थम सी रह गई हैं, थम थमती थमती यहाँ पे धीरे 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 करके जो है ना आगे बढ़ती हुई चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। ठीक, यहाँ पे दिख रहा है कि यहाँ पे दिख रहा है ये सब कप्स की एनर्जी से कि हाँ चलो ठीक है, न्यू बिगनिंग का, ठीक है, न्यू बिगनिंग दिख रही है। और यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि आपके पर्सन डिसीज़न लेना वाले हैं, ठीक है, डिसीज़न लेना पड़ेगा इस पर्सन को, ऐसा लगता है इस पर्सन को कि हाँ डिसीज़न लेना ही पड़ेगा, तब जाके जो है ना डिसीजंस जो भी है, ठीक, उसके अनुसार से चलना चाहिए, ठीक। यहाँ मुझे ऐसा दिख रहा है ये पर्सन लॉन्ग डिस्टेंस में भी हो सकते हैं आपके साथ, लीगल मैटर भी चल रहा होगा, हो सकता है कि आपके हस्बैंड ही है या फिर आपकी वाइफ ही है, है ना, तो लीगल मैटर भी चल रहा होगा क्योंकि यहाँ पे एनर्जीज हैं लीगल मैटर वाली, ठीक है। ओके, चलो और कार्ड्स देखते हैं कि क्या है कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार से। Going with the flow, okay, hmm person मुझे बहुत मेंटली डिस्टर्ब नज़र आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा। और ये पर्सन जो है ना एकदम से होता है ना जो निराशा भरी झलक मैं देख पा रही हूँ इस पर्सन की, एकदम से निराश, ठीक है, एकदम से निराश मुझे ये पर्सन नज़र आ रहे हैं कि निराश हैं और इस तरीके से निराश हैं कि मतलब कि इनको कुछ समझ में ही नहीं आ रहा है कि यार कि क्या हो रहा है, है ना, वो वाली एनर्जी यहाँ पे नज़र आ रही है। एकदम से निराशा भरी निगाहों से देखना, है ना, इनके होप्स जो है वो छूटते चले जा रहे हैं, इनको ऐसा लगता है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे कार्ड्स वैसे ही आ रहे हैं, एकदम से परेशान है ये पर्सन, मेंटली परेशान है, ठीक, आप मानो नहीं मानो ये अलग की बात है, बट ये पर्सन मेंटली परेशान बहुत ज़्यादा है। यहाँ पे इस पर्सन के सामने ऐसी ऐसी सिचुएशंस चल रही हैं जो सिचुएशन को देख कर के आदमी सहम सा जाता है, ठीक, जो सिचुएशंस या फिर कहें तो एक बहुत सारे लोग होते हैं जो कि अपने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते रहते हैं कि हाँ मेरे साथ तो मेरी लव लाइफ में ये हो गया, मेरी लाइफ में ये हो गया, तो कहीं ना कहीं वो भी अपने आप को वहीं पे रख रहे हैं और अपने आप को, है ना, उस चीज़ से बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। मतलब क्या है कि यहाँ पे जो इनके दर्द है, जो तकलीफ़ें हैं, जो इनको रिग्रेट फील हो रहा है, कहीं ना कहीं इनको अंदर तक अंदर तक ये तोड़ के गया है, ठीक है। जो रिग्रेट इन्होंने जो किया है आपके साथ, आपके दिल को बहुत बुरी तरीके से इन्होंने जो है घायल किया है, ठीक। तो यहाँ पे मुझे जो है ना ये दिख रही है। चलो प्लीज़ मुझे गाइड कीजिए।
Inner voice, okay, healing, okay, bottom of the deck देख लेते हैं। वाओ, तो यहाँ पे कार्ड्स बता रहे हैं कि आपके पर्सन मेंटली डिस्टर्ब है, ओके। और जो चीज़ें देखो, जो चीज़ें जैसी हैं वैसे चलने देना, थोड़ा सा इनके लिए ये है कि हाँ इनको लग रहा है कि अरे मैं कैसे करूँ, मैं कैसे क्या करूँ, है ना। एक, एक होता है ना कि हाँ हमारे सामने भी कुछ सिचुएशंस ऐसी आ जाती हैं कि हमें खुद को समझ में नहीं आता है कि हमें क्या करना चाहिए, ठीक। तो वैसे ही आपके पर्सन को भी हम ले लें तो उनकी भी एनर्जी कुछ ऐसी ही नज़र आ रही है कि उनको भी कुछ समझ नहीं आ रहा है कि उनको क्या करना है, क्या नहीं करना है, डिसीजंस कैसे लेने हैं, ठीक। तो यहाँ पे आ, मुझे जो है ना दिखता है कि आपके पर्सन जो है ना आ, आपके पर्सन न्यू बिगनिंग तो करना चाहते हैं, ठीक। यहाँ पे देखो, यहाँ की energy going with the flow है, वहाँ एस ऑफ कप्स का कार्ड है। दोनों के कार्ड्स क्लियर है, बता रहे हैं कि आपके पर्सन को न्यू बिगनिंग करना है, लेकिन क्या है कि यहाँ पे आपके पर्सन की इंट्यूशंस, इस पर्सन की पावर्स इनको गाइड करेंगी। देखो रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स तो आनी है, आनी है, ठीक। यहाँ पे रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, लेकिन मैं देखूँ तो यहाँ पे धीरे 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 करके जो है ना चीज़ें बदलेंगी, ठीक। यहाँ पे आपके पर्सन का जो दिल है, आपका जो दिल है वो कह रहा है कि हाँ इस रिलेशनशिप की हीलिंग ज़रूर होगी, मेरा पर्सन मेरे पास ज़रूर आएगा। तो खुद को मोटिवेट रखिए, खुद को जो है ना उस एनर्जी में रखिए कि हाँ भाई होना तो है, ठीक है, होना तो है, आज नहीं तो कल, थोड़ा टाइम ज़रूर लगेगा, बट मैं अपने रिलेशनशिप को हील कर लूँगा या कर लूँगी। क्योंकि अगर आप हील नहीं करोगे, आप हिम्मत हार जाओगे, तो फिर रिलेशनशिप है ना, रिलेशनशिप आपको पता है ना कि हाँ नहीं चल पाता है ऐसे, हिम्मत रखनी पड़ती है। मुश्किलें कितनी भी आए लेकिन उसमें स्ट्रेंथ रख, रखना बहुत ज़रूरी होता है, है ना। ओके, चलो बॉटम ऑफ द डेक देख लेते हैं। हम्म देखो धीरे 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 करके सारी चीज़ें सही होने लगेंगी, टाइम लगेगा। आपके रिलेशनशिप में जो चीज़ें हो रही हैं, जो चीज़ें चल रही हैं, वो धीरे धीरे करके जो है ना इसमें टाइम लगेगा। यहाँ कार्ड्स मुझे ये बता रहे हैं, इनर पीस का कार्ड है, टाइम लगेगा, ठीक है। यहाँ पे जो है ना हीलिंग के लिए कार्ड्स आ रहे हैं, हीलिंग करनी पड़ेगी, ठीक, आप दोनों की हीलिंग करनी पड़ेगी, हीलिंग की ज़रूरत है। और यहाँ पे दिख रहा है जैसे कि पावर की भी ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा पावर लगना, आ, मतलब कि एक स्ट्रेंथ के साथ, एक पावर के साथ खड़े रहना, है ना, न्यू बिगनिंग का कार्ड है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि हाँ आपके कार्ड्स में क्लियर है, दिख रहा है कि देखो हीलिंग होगी, मन की शांति होगी, मन की शांति होगी तो क्या होगा, धीरे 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 करके सारी चीज़ें जो है ना, जो जैसी थी पहले, यानी कि जितना अच्छा रिलेशनशिप पहले था उतना अच्छा हो सकता है, लेकिन टाइम लगेगा, ठीक, इतनी जल्दी कुछ भी नहीं होता है, कोई छूमंतर नहीं कर सकता, ठीक। तो यहाँ पे यही कार्ड बता रहे हैं कि आपके लिए हीलिंग अभी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हीलिंग के साथ साथ आपको स्ट्रेंथ भी रखनी होगी। और, और मैं देखूँ तो हीलिंग के साथ साथ मुझे ये भी दिख रहा है जैसे कि ये पर्सन के साथ जो है ना आपका जो रिलेशनशिप है कहीं ना कहीं, ठीक है, कहीं ना कहीं आ, मैं देख पा रही हूँ कि आ, यहाँ पे मुझे काफ़ी आपके पर्सन एक होपलेस जो हो रहे हैं, इनको लग रहा है कि नहीं मैं नहीं कर पाऊँगा, नहीं मैं नहीं कर पाऊँगा। इनको एंजल्स गाइड कर रही है, इनको यूनिवर्स गाइडेंस दे रहे हैं कि नहीं तुम कर सकते हो, तुमको करना ही होगा, यहाँ पे सरवाइव तो करना ही होगा, यहाँ से सरवाइव नहीं करोगे तो फिर आगे की लाइफ के बारे में क्या सोचना है ना। तो यहाँ पे वही है कि आपके पर्सन जो है ना, आ, यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन की इनलाइटमेंट तो हो रही है, इनको इनको कोई ना कोई आ, मैं कहूँ कि एंजल नंबर दिख रहे होंगे, आपको भी दिख रहे होंगे, बैलेंस बनाना या फिर ऐसा कुछ कुछ एंजल नंबर दिख रहे होंगे, जैसे कि triple one, one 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 one, यहाँ पे ऐसी वाली एनर्जी है, मुझे भी वन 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 दिख रहा है, ठीक है ना। तो ये है। और दिख रहा है जैसे कि सिक्सटी नाइन है, सिक्सटी नाइन सिक्सटी नाइन है, किसी का ट्रिपल सिक्स है, किसी का नाइन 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 है। तो यहाँ पे ये एंजल नंबर्स दिखेंगे आपको, आपके पर्सन को भी दिख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे जो रिलेशनशिप है इसकी डेवलपमेंट हो रही है और यहाँ पे न्यू बिगनिंग होगी ही होगी। आपके पर्सन आपके साथ न्यू बिगनिंग करने को तैयार हैं। आप बस अपने अंदर वो पावर रखिए, अपने अंदर वो स्ट्रेंथ रखिए कि हाँ भाई करना है न्यू बिगनिंग और कुछ नहीं, ठीक है। सो मैं यहाँ पे ये देख पा रही हूँ आपके कार्ड्स में। तो चलिए करें अब हम रीडिंग को ख़त्म, ठीक है। आ, देखते हैं आगे जो भी होगा वो मैं आपको अपडेट करूँगी, क्या है क्या नहीं है, ठीक है। तो चलिए करते हैं रीडिंग को ख़त्म, मिलते हैं अगली रीडिंग में। तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और खुश रहिए। Bye bye.